इंफॉर्मेशन आपके पास वैसे तो सारी है ही कि अगर कोई वेक्टर आप ए रिप्रेजेंट करते हैं तो उसके साथ उसका मैग्नीट्यूड होता है और उसके साथ उसकी डायरेक्शन होती है, है कि नहीं। तो ये जो ए कैप होता है इसे हम या तो कहते हैं Unit vector, है कि नहीं, या कहीं कहीं इसी को नाम दिया जाता है Direction vector. तो किसी क्वेश्चन में अगर आपसे किसी एक वेक्टर का Direction vector पूछा गया है तो बेसिकली आपको ए कैप निकालना होता है, और ए कैप का ही मतलब क्या होता है, वेक्टर ए में उसी वेक्टर के मैग्नीट्यूड से डिवाइड करना। तो कई बार आपको सिर्फ यही चीज पूछ ली जाएगी कि कोई एक वेक्टर दे दिया और उसका उसके अलोंग उसका Unit vector बताओ या उसके अलोंग उसका Direction vector बताओ, तो आप ये बताएंगे। मतलब जैसे ये वेक्टर आपने खींचा है कि नहीं, तो ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये उसका टिप हो गया, है ना, इसको आप एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यही वेक्टर हो गया वेक्टर ए। तो ये जो इस वेक्टर की लेंथ हुई इसे हम कहते हैं magnitude of this vector, that is length of vector. और इसके अलोंग जो Unit vector हुआ इसे ही हम कहते हैं ए कैप। ये हो गया इसकी डायरेक्शन, ये हो गया इसका मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड मतलब Length of vector, मतलब जैसे अगर वेक्टर ए की मैं बात करूं तो ये हो गया मैग्नीट्यूड ऑफ the vector, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड ऑफ the vector या इसी को हम कहते हैं Length of the vector, ठीक है ना। तो Unit vector पूछा जाएगा तो आप ये काम करेंगे, किसी वेक्टर को आप रिप्रेजेंट करेंगे, ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये उसका टिप हो गया। टिप में जो एरो लगा होता है वो उस वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है कि वेक्टर इस डायरेक्शन में जा रहा है। ओके, अब अगर मैं आपसे कहूं कि दो वेक्टर इक्वल हैं, Equal Vectors, तो इक्वल वेक्टर का मतलब हो गया दो vector A and vector B said to be equal vector when, मतलब दो वेक्टर इक्वल वेक्टर तब कहे जाएंगे जब vector A equal to vector B हो। Vector A equal to vector B से मेरा मतलब है कि दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम हो और दोनों वेक्टर की डायरेक्शन सेम हो, तब दो वेक्टर क्या कहे जाते हैं, इक्वल वेक्टर कहे जाते हैं। दो वेक्टर ए और बी को आप इक्वल वेक्टर तभी बोलेंगे जब उनका डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों सेम हो। जैसे अगर हम एक पैरेललोग्राम की बात करें, अगर हम एक पैरेललोग्राम की बात करें तो पैरेललोग्राम में क्या होता है, ये जैसे आपने एक पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट किया, ये एक पैरेललोग्राम आपने कंस्ट्रक्ट किया, है ना, सपोज A B C D, तो उसमें जो ए बी वेक्टर और डी सी वेक्टर है और जो ए डी वेक्टर है और बी सी वेक्टर है, ये इक्वल वेक्टर होते हैं। मतलब इस ज्योमेट्री में A B vector and DC vector, ठीक है, और AD vector and BC vector, these are equal vectors. मेरी बात समझ में आ रही है? अगर ये एक पैरेललोग्राम है, क्योंकि इन दोनों का साइड लेंथ सेम होता है तो मैग्नीट्यूड सेम हो गया, that is length, और डायरेक्शन दोनों की सेम है, तो डायरेक्शन सेम, क्योंकि इनके डायरेक्ट Unit vector सेम होगा एक ही डायरेक्शन में, और मैग्नीट्यूड सेम। जैसे ही डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड सेम हुआ, दोनों वेक्टर का सेट इक्वल हो गया, है कि नहीं? अच्छा, यहीं पे Parallel Vectors की अगर हम बात करें, मतलब ये सब वर्ड्स हैं, इनके बारे में बस आपको पता होना चाहिए। Parallel Vectors मतलब दोनों वेक्टर की क्या होनी चाहिए, डायरेक्शन सेम होनी चाहिए। Vector A and vector B having same direction, मतलब अगर वेक्टर A जो है वो पैरेलल है वेक्टर B के, तो इसका मतलब A cap equal to B cap होना चाहिए। अगर A cap B cap के बराबर है तो वेक्टर पैरेलल है। जैसे आपको याद होगा, आप एक रोम्बस की ज्योमेट्री बनाते हैं, याद आ रहा है कि नहीं? A B C D, तो ये वेक्टर और ये वेक्टर, इस केस में A B and D C are parallel vector. मेरी बात समझ में आ रहा है कि नहीं? तो Parallel Vectors क्या हो गए, Equal Vectors क्या हो गए, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई। Unit vector किसी वेक्टर के अलावा अगर आपको लिखना है तो आप उसको कैसे लिखेंगे, ये बात क्लियर हो गई। इसके बाद अब आता है Position vector, मतलब किसी एक वेक्टर को आपने किसी पॉइंट के अबाउट पोजीशन they the, that is called position vector. अच्छा, Position vector से पहले आपको एक चीज बता देता हूँ, थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री में आप इसका यूज करेंगे, that is x axis, that is y axis and that is z axis. X axis के अलोंग Unit vector होता है आई कैप, वाई एक्सिस के अलोंग Unit vector होता है जे कैप, और जेड एक्सिस के अलोंग Unit vector होता है के कैप। ये रेफरेंस लाइन होती है ओरिजिन। डन। अब आपने कोई एक पॉइंट पी लिया, ठीक है ना, इसको आपने कहा x, y, z, x y z के लिए, तो जो O से उस पॉइंट को आप पोजीशन देंगे, that is OP vector, मतलब position vector of P that is OP vector। मतलब P point है उसका जो पोजीशन वेक्टर है वो OP vector है। तो अगर मैं कहूँ कि P point जो है वो थ्री डायमेंशनल प्लेन में x y z है, तो इसका जो पोजीशन OP vector होगा वो होगा xi plus yj plus zk। समझ रहे हो कि नहीं? उस वेक्टर का जो पोजीशन वेक्टर होगा वो होगा xi plus yj plus zk, जहां पर i cap j cap क्या होगा, unit vector along x axis, y axis and z axis। समझ रहे हो? आई कैप मतलब unit vector along x axis, j मतलब unit vector along y axis और k मतलब unit vector along k axis। तो किसी भी वेक्टर का जो पोजीशन वेक्टर होगा वो OP vector होगा। अगर P point x comma y comma z है और उसको आप क्या कहेंगे, xi plus yj plus zk। मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं बताओ भाई, कोई कंफ्यूजन या डाउट हो तो बोलो।
Yes sir.
ये बात क्लियर हुई? तो ये हो गया xi plus yj plus zk, that is position vector of point P, है ना। अब हर बार आप P point पे पोजीशन वेक्टर निकालेंगे ऐसा जरूरी तो है नहीं। अब जैसे मैंने कहा कि एक पॉइंट A है, एक पॉइंट B है, A का पोजीशन वेक्टर जो है वो A cap A vector है और B का पोजीशन वेक्टर B है। तो अगर आपको AB vector लिखना है, सही है ना, तो ये जो AB vector होगा ये होगा OB vector minus OA vector, that is B minus A। समझ रहे हो कि नहीं? क्यों? अगर इनका पोजीशन वेक्टर है तो ऑब्वियसली इनको किसी रेफरेंस पॉइंट O से आपने पोजीशन दे रखी है, तो ये वेक्टर हो गया A vector, ये वेक्टर हो गया B vector, है कि नहीं? तो ट्रायंगल एडिशन रूल से आप ये बात लिख सकते हो कि नहीं, that is AB vector is equal to B vector minus A। यानी यहाँ पर इस AB vector का मतलब क्या हो गया बताओ? इसका मतलब हो गया position vector of point B from A। समझ रहे हो कि नहीं? ये ध्यान रखिएगा, हो गया। और यहीं पे अगर मैं AB vector ऐसे लिखूं और इसी में मैं ये साइन लगा दूं तो ये BA vector हो गया कि नहीं बताओ? तो BA vector is minus AB vector हुआ, बोलिए।
Yes sir.
तो दोनों का मैग्नीट्यूड तो सेम है, बस डायरेक्शन चेंज है। तो एक की डायरेक्शन प्लस में जा रही है तो दूसरे की डायरेक्शन तुरंत क्या होगी, माइनस में होगी। क्लियर? अच्छा, अब एडिशन रूल की अगर मैं बात करूं तो उसमें दो रूल आते हैं, एक तो ट्रायंगल का एडिशन और एक पैरेललोग्राम का। अगर ट्रायंगल की एडिशन रूल की बात करूं और मैं कहूं कि ये वेक्टर ए है, सही है ना, मतलब यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ खत्म हो रहा है, और इसी के टिप से दूसरा वेक्टर आपने लिया, this is vector B, ठीक है। तो जो इसका एडिशन वेक्टर आएगा ये वाला, मतलब पहले वेक्टर की टिप से दूसरे वेक्टर के एंड तक जाने पर जो वेक्टर बनेगा उसे हम एडिशन रूल पे ए प्लस बी वेक्टर कहते हैं, सही है ना। यानी ए बी सी अगर ये है तो जो ए सी वेक्टर वो होता है A B plus B C vector, ये ध्यान रखिएगा।
सही है ना? A B plus B C equal to A C vector. समझ गए कि नहीं भाई? हाँ या ना? इसी को कहीं कहीं ये बोल दिया जाता है एडिशन रूल के हिसाब से, that is called resultant vector. इसी को क्या बोल देते हैं? Resultant vector for A and B, that is vector R equal to A vector plus B vector. तो अगर ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, तो दोनों का रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा? ए प्लस बी। मतलब कितने भी वेक्टर आपको दे दिए जाए, अगर आपको उसका रिजल्टेंट वेक्टर निकालना है तो सारे वेक्टर उठा के ऐड कर दीजिए, तो आपको उसका रिजल्टेंट वेक्टर ऑलवेज मिल जाएगा। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? बताओ, बोलिए। अच्छा, यही काम हम अगर यही, ये तो Triangle rule हो गया, यही काम अगर आप पैरेललोग्राम के हिसाब से करो, सपोज ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, ये ए वेक्टर ये वेक्टर बी, दोनों एक ही टिप से शुरू हो रहे हैं, तब इसका एडिशन वेक्टर अगर आप निकालोगे तो आप क्या काम करोगे कि यहाँ से इसके पैरेलल खींचोगे वेक्टर बी और यहाँ से इसके पैरेलल खींचोगे वेक्टर ए।
Yes sir.
मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं, ये बताओ, बोलिए भाई, क्लियर हुआ? तो अब ये वाला वेक्टर चूंकि इसी के पैरेलल है, हमने पैरेललोग्राम बनाया तो ए हो गया, ये पैरेललोग्राम बनाया तो बी हो गया। अब अगर ये वाला वेक्टर बी हो गया तो यही तो रिजल्टेंट वेक्टर आ गया ना उस केस में, बताओ। अरे हाँ या ना? तो यही वाला रिजल्टेंट वेक्टर उस केस में क्या आ गया? Vector A plus vector B. मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं, बताओ, बोलिए भाई, हाँ या ना? अच्छा, यही वेक्टर अगर ए और बी हो गया, सपोज हमने ये वेक्टर ए बनाया था, यहाँ पर ये वेक्टर क्या था बी, इसी को हमने एज अ पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट किया था आगे बढ़ा के, है ना। तो ये वाला वेक्टर अगर ए था, ये वाला वेक्टर बी था, तो ये तो ए प्लस बी हो गया। अच्छा, ये वेक्टर बी हो गया, ये वेक्टर ए हो गया, तो अगर मैं ये वाला वेक्टर बनाऊं दिस, ये वेक्टर क्या होगा बताओ? This vector is, भाई अगर Triangle rule से चलोगे तो a plus d equal to b vector, तो b minus ए हो जाएगा कि नहीं ये वेक्टर, बताओ, नहीं समझे? तो किसी पैरेललोग्राम के जो डायगोनल वेक्टर्स होते हैं उसमें ये वाला डायगोनल वेक्टर अगर ये ए है ये बी है तो ये ए प्लस बी होगा, ये है ये बी है तो ये वाला वेक्टर बी माइनस ए होगा। और ये सब कुछ हमने Triangle rule से ही देखा है। मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं, हाँ या ना? तो ये पैरेललोग्राम में एडिशन वेक्टर्स का यूज समझ में आया कि नहीं? रिजल्टेंट वेक्टर कैसे लिखते हैं ए और बी का, ये बात समझ में आई?
Yes sir.
सारे वेक्टर्स को उठा के ऐड कर दीजिए, आपको उसका रिजल्टेंट वेक्टर मिल जाएगा ऑलवेज। जितने ही वेक्टर आपको दिए हो सारे वेक्टर्स को उठा के ऐड कर दीजिए, आपको हमेशा उसका रिजल्टेंट वेक्टर मिल जाएगा। ट्रायंगल एडिशन रूल से कैसे वेक्टर ऐड हो रहे हैं ये बात आपको दिख गई, इसी का यूज करके पैरेललोग्राम में भी जा रहे हैं वैसे ही आपको दिख गया। कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ।
बोलो भाई, हाँ या ना? सही है ना। अच्छा, अब वेक्टर्स के बारे में एक ट्रायंगल इनइक्वलिटी है, वो तो आपको पता ही है, the vector A plus vector B या माइनस करो तो ये हमेशा वेक्टर ए और वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड से छोटा होता है और वेक्टर ए और वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड के डिफरेंस से बड़ा होता है, के डिफरेंस से बड़ा होता है। That is triangle inequality for two vectors A and B. ये बात समझ पा रहे हो कि नहीं भाई? ऑब्वियसली इस वेक्टर का magnitude mod of A plus B हो गया, ये मॉड ए हो गया, ये मॉड बी हो गया, तो obviously sum of two side जो है वो हमेशा थर्ड साइड से बड़ा होगा कि नहीं होगा बताओ? होगा। ऐसे डिफरेंस ऑफ टू साइड जो होगा वो हमेशा थर्ड साइड से छोटा होगा, यही तो रूल है। अगर इसमें ये ए, ये बी और ये बी माइनस ए हो गया तो obviously sum of two difference of two sides ये आ गया, और ये वाली साइड जो है वो इन दोनों के सम से क्या होगी, छोटी होगी, और ये वाली साइड इन दोनों के डिफरेंस से क्या होगी, बड़ी होगी। कैसे रूल समझ में आया कि नहीं बताओ भाई? अरे हाँ या ना, ये पूरी चीज समझ में आई? इससे ज्यादा का यूज इसमें है नहीं एक्चुअली। बोलिए भाई, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। बाकी डॉट प्रोडक्ट के बाद इसका और एनालिसिस करेंगे, अभी डॉट प्रोडक्ट जब पढ़ेंगे। वहां तक क्लियर है? बोलो। तो ये एडिशन रूल के हिसाब से आप सारी चीजें कर लेंगे। चलिए आप जब बात आई है तो एक क्वेश्चन मुझे बताइएगा। एक हेक्सागन आपको दिया हुआ है, ठीक है ना, एक रेगुलर हेक्सागन है, क्या है? Regular hexagon E F। A B vector A दिया हुआ है और ए सी वेक्टर बी दिया हुआ है। A B C D E F is a regular, regular समझते हो ना, सारी साइड और सारे एंगल सेम ना? बोलो भाई। ए बी वेक्टर आपको दिया हुआ है ए वेक्टर और बी सी वेक्टर आपको दिया हुआ है बी वेक्टर, और आपसे फाइंड करना है A C vector, D C vector, sorry C D vector, A C vector. इसमें आपको सारा एडिशन रूल सबको समझ में आ जाएगा। सी डी वेक्टर, इसके बाद ई डी वेक्टर, इसके बाद ई एफ वेक्टर, इसके बाद ए एफ वेक्टर, पहले तो ये निकालने हैं। इसके बाद आपको निकालना है ए डी वेक्टर, इसके बाद आपको निकालना है ए ई वेक्टर, इसके बाद आपको निकालना है बी डी वेक्टर, ठीक है, इसके बाद आपको निकालना है बी ई वेक्टर, इसके बाद आपको निकालना है बी एफ वेक्टर, अच्छा इसके बाद आपको बताना है सी ई वेक्टर, इसके बाद आपको बताना है सी एफ वेक्टर, इसके बाद आपको बताना है ए सी, तो आप बता ही चुके हैं।
है ना, बाकी सब होगा। चलिए सारे वेक्टर्स बताइए। एक बस आपको ये रेगुलर हेक्सागन दिया है, एक ये बात ध्यान देनी है, और दो वेक्टर दिए हैं, इन्हीं वेक्टर्स के टर्म में आपको सारे आंसर बताने हैं। सब आंसर किसके टर्म में बताने हैं? ए और बी के टर्म में। Find all in terms of vector A and B। ये सब आपको वेक्टर ए और वेक्टर बी के टर्म में बताने हैं। समझ रहे हो कि नहीं, बताओ भाई। चलिए बताइए वन बाय वन सारे वेक्टर। तो एसी वेक्टर तो आप सभी लोग बता देंगे ना, क्या बोलते हो, बोलिए भाई।
Yes sir.
चलिए बताना शुरू करिए, क्योंकि कई चीजें उसी से रिजॉल्व होंगी। बोलो भाई। भाई अगर आप कहोगे कि ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, तो एसी वेक्टर तो ए प्लस बी हो गया होगा। अरे बोलो, अरे हाँ या ना, यहाँ तक तो पहुंच।
Yes sir.
अच्छा, अब रेगुलर हेक्सागन है तो ऑब्वियसली ये साइड, ये साइड और ये साइड पैरेलल होगी, और ये इसका ट्वाइस होगी, होगी कि नहीं मैग्नीट्यूड में?
Yes sir.
तो डायरेक्शन सेम होगी, मैग्नीट्यूड में ट्वाइस होगी। तो क्या ये वेक्टर ए और ये वेक्टर 2a होगा? बताओ। इस वेक्टर को आप ए कहोगे और ये वेक्टर 2a हो जाएगा। क्या ये बात समझ पाते हो सब लोग, बताओ। ऐसे ही अगर ये वेक्टर बी है तो ये वेक्टर कितना होगा बताओ? सेम लेंथ सेम मैग्नीट्यूड, तो ये अगर बी है तो ये भी कितना होगा, बी। ये वाला वेक्टर कितना होगा बताओ? पैरेलल और इक्वल लेंथ, डबल लेंथ, यानी ये वेक्टर 2b होगा और ये वेक्टर b होगा। तो बताओ क्या आपको कौन सा वेक्टर चाहिए था? ईडी वेक्टर। तो ईडी वेक्टर कितना हो गया, वेक्टर ए, और एफ ई वेक्टर, तो EF vector कितना हो जाएगा, माइनस वेक्टर बी हो जाएगा, क्योंकि उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, बोलिए। और एडी वेक्टर कितना हो जाएगा, 2 टाइम्स ऑफ बी वेक्टर। अच्छा, ऐसे ही हमें चाहिए CF vector, और हमने FC vector निकाला है 2a, तो CF vector कितना हो जाएगा बताओ, माइनस का 2a। क्या यहाँ तक लिखी सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को समझ में आ रही है बताओ? बोलो, बोलिए भाई। अब ध्यान से देखते जाइएगा। ये वेक्टर अभी आपने कितना निकाला है बोलो, a plus B निकाला है कि नहीं? अच्छा, अब हमें ये वाला वेक्टर चाहिए, तो अगर हम ये वाला वेक्टर चाहते हैं तो Triangle rule के हिसाब से ये वाला वेक्टर 2b है, 2b में से अगर हम a plus B minus कर दें तो ये वेक्टर आ जाएगा कि नहीं बताओ? मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं? तो 2b vector में से a plus b vector minus कर दो, क्या ये बात दिखी आप लोगों को? ये बताओ, this vector plus this vector equal to this vector होगा कि नहीं? हाँ या ना, बोलो जल्दी। ये बात दिख रही है सबको कि नहीं बताओ? अरे बोलो यार,
Yes sir.
इसका मतलब अगर हमें CD vector निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, AD vector में से AC vector minus करना पड़ेगा।
Yes.
अच्छा, AD vector है कितना 2b और AC vector कितना a plus b, तो क्या CD vector b minus a आ रहा है? देखो हाँ या ना, बोलिए भाई, सही है।
Yes sir.
अब CD vector जो होगा वही वेक्टर AF होगा कि नहीं बताओ, बोलो। तो अगर ये वेक्टर b minus ए होगा तो ये वेक्टर भी b minus ए हो जाएगा कि नहीं बताओ भाई, am I correct और नॉट? बोलो, क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? गुड। अब आओ जरा वापस Triangle rule पे, AB vector plus BD vector, क्या ये AD vector होगा?
Yes sir.
अरे बोलो, क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? AB vector plus BD vector, क्या यही AD vector होगा? बताओ, बोलो।
Yes sir.
तो बताओ फिर BD vector क्या होगा? अगर हम AD vector में से क्या माइनस कर दें AB vector, तो BD vector आ जाएगा कि नहीं बोलो। अच्छा, AD vector तो आपने निकाल रखा है, that is 2b, और AB vector क्या है a, तो क्या है वेक्टर 2b minus ए होगा? बोलो भाई, am I correct और नॉट?
Yes sir.
अच्छा, जो वेक्टर BD होगा वही इक्वल वेक्टर AE होगा, ये बात दिख रही सबको कि नहीं? क्योंकि मैग्नीट्यूड इक्वल है और Parallel Vectors है, तो इसका मतलब इक्वल वेक्टर हो गए, तो इसका मतलब BD vector और AE vector same होंगे कि नहीं बोलो, हाँ या ना?
Yes sir.
मतलब AE vector भी 2b minus ए हो जाएगा। इस क्वेश्चन में कई चीजें आपको दिखेंगी। अब बताओ what is BE vector? BE vector, ये वेक्टर आपको चाहिए। कौन कौन से वेक्टर आप निकाल चुके हो? ये वेक्टर आपको पता है, ये वेक्टर आपको पता है, ये वेक्टर क्या है माइनस ए, ये वेक्टर आप क्या निकाल चुके हो BD vector 2b minus ए, दोनों को ऐड कर दो तो ये वेक्टर तो 2 times of b minus a हो जाएगा ना, इसका पैरेलल, बोलो।
2b minus. Yes sir.
इसका मतलब इस वेक्टर को आप तुरंत क्या लिखोगे, BE vector को 2 times of b minus a vector हुआ। अरे हाँ या ना? अब बताओ what is BF vector, बोलो BF vector. अगर हम माइनस ए में b minus ए ऐड कर दें तो वो b minus 2a हो गया कि नहीं बताओ, देख लो आराम से सोच के बताओ। अरे हाँ या ना? अगर हमें BF vector लिखना है तो हम BA vector में AF vector add कर दें तो हमें BF vector मिल जाएगा। BA vector मतलब माइनस ए, AF vector मतलब b minus ए, दोनों को ऐड करोगे तो b minus 2a आ जाएगा कि नहीं बताओ मुझे। अरे हाँ या ना?
Yes sir.
अच्छा, जो वेक्टर ये BF होगा ये वाला, वही वेक्टर CE होगा कि नहीं?
बोलो, जो वेक्टर BF होगा वही वेक्टर CE होगा कि नहीं, क्योंकि पैरेलल यानी इक्वल Vector है, तो उसका मतलब CE vector भी क्या हो जाएगा, B minus.
Yes.
देख लीजिए इस पूरी टेबल में एडिशन रूल एकदम अच्छे से यूज हुआ है, हर एक चीज। रेगुलर हेक्सागन का क्या यूज हुआ है, ये parallel vectors length twice, sides parallel equal, तो वो सारे वेक्टर्स इक्वल बनते चले गए। ये वेक्टर ट्वाइस लेंथ का मिलता चला गया, बाकी सारे वेक्टर पैरेलल और इक्वल के हिसाब से आपने पूरा एनालिसिस कर लिया। देख लीजिए, आपको कहीं भी डाउट आ रहा हो तो प्लीज मुझे बताएंगे।
सर EF vector तो बी वेक्टर होगा ना, माइनस बी क्यों होगा?
कौन सा बेटा?
EF vector.
E F, E से एफ आओगे ना, नहीं, और ये वेक्टर BC है और ये वेक्टर FE है, तो BC और FE are equal vectors ना, और BC vector B है तो FE vector भी B होगा। तो जब EF vector निकालोगे तो माइनस बी हो जाएगा ना, अभी तो बताया ना,
यस सर, समझ गए हो।
समझ गए ना?
यस सर, समझ गए।
चलो और बोलो, और किसी को कुछ बचाओ। इस क्वेश्चन में आपको vector representation, parallel vector, addition rule, इन सब की सारी चीज समझ में आ जाएगी इस क्वेश्चन में। नहीं समझे बताओ। मतलब इसमें मैंने ये बताया कि पॉलीगन लॉ ऑफ एडिशन से ऐसा कोई मतलब नहीं, मतलब OA vector, AB vector, BC vector, CD vector, AD vector, ED vector, तो वो OF vector के बराबर हो जाता है। जैसे OA vector plus AB vector, ठीक है, plus BC vector plus CD vector plus DE vector plus E FE vector, sorry यहाँ F होना चाहिए, प्लस EF vector, तो ये पूरा सम किसके बराबर हो गया, OF vector. जैसे मतलब ये पूरा क्लोज सिस्टम हो गया, मतलब अगर ये पूरी एक क्लोज ज्योमेट्री है तो इन सब का सारे वेक्टर्स का जो सम आता है वो हमेशा जीरो आता है। मतलब अगर आप पूरा सिस्टम आप क्लोज कर दें तो आप जहां से चलेंगे वहां से सारी साइड लेंथ का जो सम होगा वो हमेशा जीरो आएगा, इसीलिए इसका जो सम आता है वो माइनस ऑफ FO vector आ जाता है, तो इसी को हम OF vector कह देते हैं। अब मेरी बात समझे, जैसे अगर ये क्लोज ज्योमेट्री आप एक पॉलीगन में ट्रायंगल में बनाए तो ABC, तो AB vector plus BC vector plus AC vector zero होगा। AB vector plus BC vector ये हमेशा AC vector के बराबर होगा, तो जैसे उसको CA करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। जैसे यहीं पे अगर मैं एक क्वाड्रिलेटरल आपके सामने बना के रख दूं, ऐसे चार पॉइंट लेके, सही पैरेलल ना बनाऊं, आर्बिट से चार पॉइंट लेके मैं आपके सामने, आर्बिट से चार पॉइंट लेके एक क्वाड्रिलेटरल बना देता हूँ, ये ऐसे करके कुछ मान लो बना दिया, तो ये हो गया A B vector, B C vector, C D vector और डी ई वेक्टर और ई ए वेक्टर। तो सबका सम चूंकि क्लोज हो गया ना, तो A B plus B C plus C D plus D E, ये सम तो वैसे ए ही होगा, बट अगर इसी में ई ए वेक्टर ऐड कर दें तो ये सम जीरो वेक्टर के बराबर हो जाएगा। जीरो वेक्टर मतलब जिसका मैग्नीट्यूड जीरो।
अरे हाँ या ना बताओ भाई, मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? किसी को कोई कंफ्यूजन आ रहा है तो बताओ, बोलिए। अच्छा, यूनिट वेक्टर का ये तो आपको पता ही था कि इसके Unit vector Direction vector कहते हैं, और अगर आप किसी भी यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालोगे तो हमेशा 1 होता है, ये ध्यान रखिएगा। किसी भी यूनिट वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा 1 होता है। Magnitude of unit vector is 1, मतलब किसी क्वेश्चन में लिखा है कि a is a unit vector, तो आपको उसका मैग्नीट्यूड जो है वो 1 लेना है। समझ में आ रही है कि नहीं बात, बोलो। अरे हाँ या ना, कोई कंफ्यूजन या डाउट हो तो बताइए, बोलो भाई, यहाँ तक एकदम क्लियर है? अच्छा, अब एक बात मैं आपको और बता देता हूँ कि अगर ए एक पॉइंट है, बी एक पॉइंट है, सही है ना। ए का पोजीशन वेक्टर जो है वो ए वेक्टर है, बी का पोजीशन वेक्टर बी वेक्टर है। तो अगर मैं ए बी वेक्टर आपके सामने लिखूंगा तो मैं क्या लिखूंगा, O B minus O A vector. तो अगर मैं ए बी का मैग्नीट्यूड निकालूंगा तो mod of B minus A vector होगा कि नहीं? अरे हाँ या ना। तो अगर मैं आपसे ये कहूँ कि वेक्टर ए जो है वो है x I plus y j plus z k, है कि नहीं? और ये जो पॉइंट बी है इसका पोजीशन वेक्टर है alpha I plus beta j plus gamma k। तो जो ए बी वेक्टर होगा वो ओ बी माइनस ए होगा, तो वो alpha minus x into i, beta minus y into j cap और gamma minus z into k cap होगा। तब जो इसका मैग्नीट्यूड होगा ए बी वेक्टर वो होगा root under alpha minus x का whole square, beta minus y का whole square and gamma minus z का होल स्क्वायर। ध्यान, मेरी बात समझ पाए? मैं क्या बोल गया, बोलो, बोलिए भाई, मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं, हाँ या ना?
Yes sir.
Two dimension geometry में पढ़ा है, सेम वेक्टर में भी है। मतलब अगर एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट बी है, इसका पोजीशन वेक्टर ए है, इसका पोजीशन वेक्टर बी है, इस पर एक पॉइंट आपने लिया सी जो इसको m is to n के रेशियो में डिवाइड करता है, तो जो सी का पोजीशन वेक्टर होता है, मतलब पोजीशन वेक्टर ऑफ सी, वो हो जाता है m times of B vector n times of A vector by m plus n, अगर ये इंटरनल डिवीजन में। अच्छा, वही बात अगर एक्सटर्नल डिवीजन में हो, मतलब ये ए पॉइंट है जिसका पोजीशन वेक्टर ए है, ये पॉइंट बी है जिसका पोजीशन वेक्टर बी है। अब यहीं पे आपने एक पॉइंट लिया सी जो इसको m is to n के रेशियो में दिया। अच्छा, यहाँ वही रेशियो तो वही सेम है, मतलब AC by BC का जो लेंथ का रेशियो है वो m by N ही है, वही रेशियो का मतलब वही सेम चीज होती है ना। अब यहाँ पे वही सेम, अगर एक्सटर्नल डिवीजन है तो AC by BC का रेशियो m is to n है, बट ये कैसा है, एक्सटर्नली है, तो वही प्लस वाला साइन किससे रिप्लेस हो जाता है, माइनस से। तब जो पोजीशन वेक्टर ऑफ सी आएगा वो आप क्या निकालोगे बोलो? इसी को हम सी कैप कह देते हैं, position vector of C is C। तो वही क्या निकल के आएगा, that is m into b vector minus n into a vector by m minus n। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं? Position vector. अब हर बार आप m is to n वाली चीज यूज करेंगे ऐसा नहीं है। अब इसको हम कई तरीके से यूज करते हैं, जैसे ए का पोजीशन वेक्टर ए है, बी का पोजीशन वेक्टर बी है, आपको इसमें एक पॉइंट सी अज्यूम करना है, तो हम रेशियो जनरली ले लेते हैं lambda is to 1 minus lambda। क्यों? क्योंकि दोनों का सम 1 हो गया। अब जो रेशियो आया वो आया AC by BC, वो lambda is to 1 minus lambda आया। अगर लैम्डा की वैल्यू निकालेंगे तो रेशियो जो है वो lambda is to 1 minus lambda आएगा, बस ये ध्यान रखिएगा। तो जो वेक्टर सी आप लिखते हो वो आप लिखते हो lambda times of b vector plus 1 minus lambda times of a vector। क्या है मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छा, कई जगह आप बुक में इसको ऐसे भी यूज करते हो कि अगर ये ए है इसका पोजीशन वेक्टर आप ए ले रहे हो, ये पॉइंट बी है इसका पोजीशन वेक्टर बी ले रहे हो, अब आप यहाँ पर एक पॉइंट सी ले रहे हो जो इसको लैम्डा is to 1 के रेशियो में डिवाइड कर रहे हो। अब जो रेशियो है वो लैम्डा की वैल्यू है, यानी कि जो AC by BC अब जो है वो लैम्डा is to 1 है। तो अब जो सी वेक्टर आप लिखोगे वो लिखोगे lambda times of b plus 1 times of a by lambda plus 1। ये है सिचुएशन। तो जहां जैसी नीड होगी वहां आप वो रिजल्ट यूज कर लेंगे। जनरली हम इस रिजल्ट का यूज करते हैं, सही है ना। जनरली जो यूज होने वाला रिजल्ट है वो ये है, ये रिजल्ट जनरली यूज होता है जब भी हमें रेशियो वाली चीज लेनी होगी। आप सिचुएशन वाइज रेशियो ऐसे भी अज्यूम कर सकते हो। और ये सारे रिजल्ट आए कहाँ से हैं? उसी एनालिसिस से। दिख रहा है कि नहीं? हाँ या ना? अब इसी एनालिसिस को अगर मैं आपको ज्योमेट्री से बना के समझाऊं तो ये हो रहा होगा भाई, ये वेक्टर ए है जिसका पोजीशन वेक्टर ए था, ये वेक्टर बी था जिसका पोजीशन वेक्टर बी था, आपको यहाँ पर एक पॉइंट सी लिया जिसका पोजीशन वेक्टर सी है जो इसको m is to n में डिवाइड कर रहा है। अच्छा, क्योंकि ये सारे पोजीशन वेक्टर हैं तो ऑब्वियसली ये किसी ना किसी रेफरेंस पॉइंट से सब पोजीशन तो दे ही रहे होंगे ना। बोलो, वो रेफरेंस पॉइंट हमने ओरिजिन लिया, तो यानी कि ये वेक्टर ए रहा होगा, ये वेक्टर बी रहा होगा और ये वेक्टर सी रहा होगा। क्या कहते हो? अरे हाँ या ना, मेरी बात समझे? अच्छा, अब आपने कहा कि इसका रेशियो जो है वो m is to n दिया हुआ है, बोलो इसका रेशियो जो है वो m is to n दिया हुआ है। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आती है? बताओ, बोलो। तो अगर मैं इसी, अब देखो इसको कैसे सोचा गया, ये मैं क्यों बता रहा हूँ कि कई बार क्वेश्चंस में आपको ये एनालिसिस यूज करनी पड़ेगी डायरेक्ट फॉर्मूले के अलावा। तो मेरा पहला सवाल जरा सोच के बताना, what is AC vector? क्या वो C minus ए वेक्टर होगा? बोलो, अरे हाँ या ना। What is AC vector? It is C minus A और नॉट?
बोलिए भाई, ये बात आप लोगों को समझ में आती है कि नहीं, बताओ। अच्छा, अगर मैं यहीं पे आपसे कहूं कि जो AC vector है वो A minus C है, यहीं पे अगर मैं आपसे पूछूं कि जो AB vector है वो B minus A है, है कि नहीं है? तो सोचो अगर मैं AC vector लिखूं तो वो m upon m plus n times of AB vector है या नहीं है? इसका मतलब c minus a equal to m b minus a into m plus n हो गया। तो c times of m plus n equal to m times of b plus n times of a हो गया। यहीं से vector c m times of b n times of a by m plus n हो जाता है। क्या ये एनालिसिस आप लोगों को समझ में आई, बताओ? अरे हाँ या ना, क्या ये एनालिसिस नहीं?
Yes sir.
क्योंकि ये सारे Parallel Vectors थे, है कि नहीं, और एक दूसरे के मैग्नीट्यूड पे था, तो हमने उसी के हिसाब से एनालिसिस कर लिया। मतलब यहाँ पे हमने एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन यूज की है कि if A and B are parallel vectors then A equal to lambda times of B। ये ध्यान रखिएगा। मतलब अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं तो एक को दूसरे के टर्म में लिखा जा सकता है, क्योंकि दोनों की डायरेक्शन कैसी होती है, सेम होती है। तो अगर A और B Parallel Vectors हैं तो आप A को लैम्डा टाइम्स ऑफ B लिख सकते हैं। अब ध्यान से देखना, मैंने क्या कहा, AB vector और AC vector parallel vector में दोनों के मैग्नीट्यूड का रेशियो आपको पता है, तो आप A को लैम्डा टाइम्स ऑफ B लिख पा रहे हैं कि नहीं लिख पा रहे हैं, हाँ या ना? तो ये एनालिसिस हमने पैरेलल वेक्टर की एनालिसिस से ही की है। देखो मैंने कहा A और B क्या है, Parallel Vectors हैं, तो vector A cap equal to B cap. A cap का मतलब हो गया vector A by mod A, B cap का मतलब हो गया vector B by mod B। इसका मतलब वेक्टर A को हम mod of vector A by mod of vector B into B लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं? अरे हाँ है ना। या वेक्टर B को mod of vector B by mod of vector A into A vector लिख सकते हैं कि नहीं?
Yes.
यानी A, यही तो रेशियो हो गया ना, यानी A lambda times of B हो गया और B lambda times of A हो गया। मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं? अरे हाँ या ना, बोलो भाई। तो वही चीज हो गई, मतलब दो वेक्टर अगर पैरेलल है तो A equal to lambda times of B होना चाहिए।
Yes sir.
अगर A equal to lambda times of B आ रहा है, A equal to lambda times of B आ रहा है, तो दोनों वेक्टर पैरेलल है। बस इसी का एनालिसिस हमने कर लिया। अब ध्यान से देखना, O से हमने पोजीशन ली A vector B vector, और ये जो पॉइंट था ये इसको m is to n में डिवाइड कर रहा है, तो ये जो OC vector आएगा ये क्या आएगा, m times of B vector n times of A vector। मेरी बात क्लियर हो रही है कि नहीं बताओ? यानी कि अगर मैं आपके सामने एक ट्रायंगल से एनालिसिस करूं, सपोज ये मैंने एक ट्रायंगल आपके सामने कंस्ट्रक्ट किया, ये पॉइंट ए रहा, ये बी रहा और ये सी रहा। ये पॉइंट मैंने यहाँ लिया डी, ठीक है, और ये रेशियो लिया m is to n का, ये AB vector, ये AC vector, ये AD vector. तो मैं AD vector को क्या लिखूंगा बताओ, m into AC vector plus n into बोलो, A B vector by m plus n। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है बताओ? अरे हाँ या ना? ट्रायंगल देखकर ये बात आप लोगों को समझ में आई? Section Formula, क्योंकि m:n का रेशियो पोजीशन हमने यहीं से दे रखी है। बोलो भाई,
Yes sir.
क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई बताओ? नहीं? अच्छा, अगर इसी के हिसाब से आप चलो, इसका पोजीशन वेक्टर ए कह दो, इसका पोजीशन वेक्टर बी कह दो और इसका पोजीशन वेक्टर सी कह दो, तो ये जो ए बी वेक्टर होगा ये क्या होगा? क्या ये बी माइनस ए होगा? ये जो ए डी वेक्टर है वो क्या होगा? सी माइनस ए वेक्टर होगा। अरे हाँ या ना बोलो। तो यही जो ए डी वेक्टर है वो आप निकाल लोगे कि नहीं बताओ? अरे हाँ या ना, निकाल लेंगे सब लोग कि नहीं बताओ?
Yes sir.
यही जो ए डी वेक्टर है वो क्या आ जाएगा? M times of C minus A vector, n times of B minus A vector divided by m plus n, आ जाएगा कि नहीं? और अगर हम इसी के पोजीशन वेक्टर को डी वेक्टर कह दें तो इसका मतलब d minus ए वेक्टर जो है वो यही होगा। अरे बोलो नहीं, सोच समझ के जवाब दीजिएगा भाई। तो अगर हमें d का पोजीशन वेक्टर ही निकालना है तो हम इस पूरे एनालिसिस में क्या ऐड कर देंगे बताओ? ए वेक्टर। क्या ये कहानी समझ में आई सबको? नहीं आ रही है बताओ, बोलो भाई।
Yes sir.
ये पूरा एनालिसिस आप लोगों को दिखा कि कई बार आपको ज्योमेट्रिकली किसी एक पॉइंट से पोजीशन देनी होगी तो आप उस रेशियो के हिसाब से वो काम सीधा कर सकते हो कि नहीं बताओ? तो यहीं पे अगर ट्रायंगल का सेंट्रॉइड लिखना हो तो क्या लिखोगे बताओ भाई? अगर हमने एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट किया तीन साइड लेकर, सबका पोजीशन वेक्टर मैंने बता दिया ए बी सी, ए का पोजीशन वेक्टर ए, बी का पोजीशन वेक्टर बी, सी का पोजीशन वेक्टर सी, तो सेंट्रॉइड ऑब्वियसली आपको पता ही मीडियन, मीडियन और मीडियन से बनता है, बनता है कि नहीं बनता बताओ? तो सेंट्रॉइड अगर आपने जी लिखा तो सेंट्रॉइड का पोजीशन वेक्टर जी डैश क्या आएगा बताओ? Vector A plus vector B plus vector C by 3। क्यों आएगा बताने की जरूरत है क्या? क्यों आएगा बताने की जरूरत है बताओ जल्दी से। क्यों? क्योंकि ये तो मिड पॉइंट हो जाएगा, तो मिड पॉइंट मतलब 1:1 का रेशियो, तो ये तो b plus c by 2 हो जाएगा और ये इसको 2:1 में डिवाइड करेगा, तो 2 into this 1 into this by this. क्या ये बात ओके हो सब लोग बताओ?
Yes sir, yes sir.
अगर तीनों पॉइंट का पोजीशन वेक्टर पता है तो आप ये वेक्टर उठा के a plus b plus c by 3 लिख सकते हो कि नहीं? कोई कंफ्यूजन हो या डाउट हो तो बताओ, हाँ या ना बोलिए। ओके हो इस बात से? अच्छा, यहीं पे आप अगर ऐसे समझो ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये वेक्टर ए बी हो गया, ये वेक्टर ए डी हो गया। अब ये मीडियन वेक्टर है ए डी, समझ रहे हो? ए डी जो है वो क्या है? Median of triangle ABC। तो AD vector AB और BC के टर्म में लिखोगे तो क्या लिखोगे? क्या हम इसको AB vector plus AC vector by 2 बोल दें? कोई प्रॉब्लम? बोलो क्यों? क्योंकि ये इसको 1:1 के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। क्या ये एनालिसिस सब समझ रहे हो कि नहीं बताओ? वही जो ऊपर हमने लिखा ना अभी ट्रायंगल वाली ये एनालिसिस, उसी के हिसाब से इसको लिख सकते हैं कि नहीं बताओ? अरे हाँ या ना?
Yes sir.
ये तो यहाँ भी आप समझ सकते हो कि भाई अगर ये एक पॉइंट ए है, ये बी पॉइंट है, इसका पोजीशन वेक्टर बी है, तो कहीं से तो पोजीशन दी होगी। सी अगर इसका मिड पॉइंट है with position vector C, mid point of AB, तो जो सी का पोजीशन वेक्टर है वो क्या होगा? A plus B by 2। ये तो मिड पॉइंट वाला एनालिसिस है सिंपल सा, हाँ या ना? तो अगर आपने मीडियन वेक्टर निकाल लिया और आपको मीडियन की लेंथ निकालनी है, तो बस इसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो क्या आपको मीडियन की लेंथ मिल जाएगी? हाँ या ना? मेरी बात समझ रहे होगे? बोलो भाई, ये बात क्लियर हुई कि नहीं? कोई कंफ्यूजन? बोलो। अच्छा, अब ट्रायंगल के बारे में मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि ABC is a given triangle, ठीक है, G its centroid, ठीक है। If P is any point on space, then PA vector plus PB vector plus PC vector equal to PA vector plus PB vector plus PC vector equal to 3 times of PG vector। ये ध्यान रखिएगा, ये ट्रायंगल के बारे में एक फैक्ट रूल है कि अगर ABC एक ट्रायंगल है और P space पर कोई भी पॉइंट ले लो, चाहे ट्रायंगल के इनसाइड हो चाहे ट्रायंगल के आउटसाइड हो, स्पेस पर कोई भी एक पॉइंट P ले लो, तो PA plus PB plus PC जो है वो हमेशा 3 टाइम्स ऑफ PG होता है ऑलवेज। P point space पर कहीं भी लाई करे कोई फर्क नहीं पड़ता, but PA plus PB plus PC जो है वो हमेशा 3 टाइम्स ऑफ PG ही होगा। ये बात मेरी समझ में आ रही है कि नहीं बताओ?
Yes sir.
Yes sir.
क्यों होगा, क्यों होगा? आप सोच, आसान सी चीज है कि नहीं? सीधा जो अभी हम रेशियो का एनालिसिस पढ़ रहे हैं बस वही लगा देना हमें। भाई सपोज ये ABC है, ठीक है, सपोज ये एक पॉइंट P है, तो सोच के बताओ PA plus PC जो है, अगर मैं इसका मिड पॉइंट ले लूं E, E जो है वो इसका मिड पॉइंट है, तो अगर वेक्टर एनालिसिस पे चलो तो PA plus PC कितना होगा? 2 टाइम्स ऑफ PE होगा कि नहीं? बस ये जवाब दो।
अरे हाँ या ना?
Yes sir.
Yes sir.
अब अगर आप इसको ज्वाइन करोगे यहाँ से, ठीक है, और ये वाला वेक्टर यहाँ ज्वाइन करोगे, अरे यार पी पॉइंट थोड़ा और उधर ले क्या, डायग्राम दूसरा बनाते हैं। ABC तीन पॉइंट हो गए, ABC, P point कुछ ऐसा लेना है कि चीजें नजर आए, यहाँ ले लेते हैं, ये इधर जोड़ दो, ये इधर जोड़ दो, ये इधर मिड पॉइंट। अभी ठीक है, तो ये पी पॉइंट है, तो ये हो गया पी ए वेक्टर, ये हो गया पीबी वेक्टर, ये हो गया पीबी पीसी और ये हो गया ये। इसी लाइन पर कहीं क्या आ रहा होगा बताओ, क्योंकि तो मीडियन है ना, तो इसी लाइन पर कहीं सेंट्रॉइड रहा होगा जी। अरे हाँ या ना बोलो, मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं? सारे वेक्टर एनालिसिस से बताओ। और ये इसको 2:1 में डिवाइड कर रहा होगा और ये तो मिड पॉइंट होगा।
Yes sir.
यहाँ से पहला एनालिसिस हुआ कि PA plus PC, PE 2 times of PE हो गया। अच्छा, अब अगर आप इस लाइन पे एनालिसिस करो तो PE और PB, तो 2 times of PE plus 1 times of PB equal to PG होगा। तो 2 टाइम्स ऑफ, एक सेकेंड, अगर आप यहाँ सेम एनालिसिस करोगे तो 2 times of PE plus 1 times of PB is equal to 3 times of PG होगा। हाँ है ना, दोनों इक्वेशन ऐड कर दो तो PA vector plus PB vector plus PC vector 3 times of PG vector आएगा कि नहीं? हाँ या ना जवाब दो। समझ में आए कि नहीं इन दो इक्वेशन से बताओ? बोलो भाई, सारा एनालिसिस क्लियर हुआ सबको? कोई कंफ्यूजन हो किसी को तो कोई भी पॉइंट P ले लोगे तो उसके हिसाब से सेम एनालिसिस है कि नहीं बताओ? बोलो भाई, ये एनालिसिस सबको क्लियर हो रही है कि नहीं बोलो, हाँ या ना बोलिए।
Yes sir.
अच्छा, अब इसी ट्रायंगल में आप ये भी कह सकते हो ना, अगर मैं आपसे कहूँ कि बी वेक्टर का 2/3 ले लो तो क्या वो बीजी वेक्टर होगा? हाँ भाई, अगर सपोज ये आपने एक लाइन खींची ए बी और ये पॉइंट रहा सी, ये इसको m:n में डिवाइड करता है। अभी तो आपने मुझसे कहा ना कि अगर मैं ए बी वेक्टर का m upon m plus nth part ले लूं तो वो ए सी वेक्टर होगा कि नहीं? बोलो।
अरे हाँ या ना, होगा कि नहीं बताओ। ऐसे अगर मैं BC vector निकालूं तो n upon m plus nth part ले लूं BA vector का, याद रखिएगा B से C की तरफ चल रहे हैं तो BA का पार्ट लेंगे, A से C की तरफ चल रहे हैं तो AC का पार्ट लेंगे। क्या ये एनालिसिस आप लोगों को समझ में आ रही है बताओ? पैरेलल वेक्टर की तो एनालिसिस सही है भाई, अरे हाँ या ना, ये समझ रहे हो कि नहीं? तो अगर मैं यहां से देखूं तो मैं इस BG vector को इस पूरे वेक्टर का 2/3 लिख सकता हूं कि नहीं बताओ? लिख सकता हूं, बोलिए। अरे क्या ये बात आप लोग समझ पा रहे हो, नहीं समझ पा रहे हो बताओ जल्दी से, हाँ या ना।
Yes sir.
Good. अब आपने ट्रायंगल के बारे में एक तो रूल पढ़ा ही है, क्या? H हो गया ऑर्थो सेंटर, ठीक है, G हो गया सेंट्रॉयड एंड O हो गया सरकम सेंटर। ये क्या होते हैं? Lie on same line and G divides HO with ratio. ये तो आपको पता है ना 2:1, याद आया कि नहीं? ये तीनों एक ही लाइन पे होते हैं किसी भी ट्रायंगल के लिए, H, G और O, और किस रेशियो में होते हैं? 2:1 में। तो इसका मतलब अगर मैं HG vector लिखना चाहूँ तो क्या मैं इसको 2/3 टाइम्स ऑफ HO vector लिख सकता हूँ बताओ? अरे हाँ या ना।
Yes sir.
मैं OG vector लिखना चाहूँ तो मैं इसको 1/3 टाइम्स ऑफ OH वेक्टर लिख सकता हूँ कि नहीं? हाँ या ना। देख लो आराम से सोच समझ के फिर मुझे बताओ क्या मैं ये सही बोल पा रहा हूँ कि नहीं, बोलिए।
Yes sir.
क्या ये एनालिसिस आपको यहाँ तक एकदम क्लियर है? किसी को कहीं भी एनालिसिस में कोई डाउट या कंफ्यूजन आ रहा हो तो प्लीज मुझे इन्फॉर्म करिए। क्या यहाँ तक आपको लिखी हुई हर एक बात ठीक से समझ में आ रही है? बोलो। पहला आंसर तो आपने सीधे लिख दिया होगा, what is AY vector. हाँ भाई, AY vector
A B plus A B by 2.
AB plus AD by 2, very good. And what is YX vector in terms of YA and YC? ये तो मिड पॉइंट है, तो YX vector क्या आएगा? YA plus YC by 2, mid point ही तो है, तो इस पॉइंट से पोजीशन दे दिए उठा के, ये तो मिड पॉइंट है ना इस लाइन का, बोलो भाई।
Yes.
अब करना है कि AB vector plus AD vector, इसके बाद CB vector plus this vector.
तो अगर मैं आपसे पूछूं what is A B vector plus A D vector, A B plus A D, तो क्या वो 2 times of A Y vector होगा बताओ?
Yes sir.
चलो एक बात खत्म। ऐसे अगर मैं आपसे पूछूं C B vector plus C D vector, C B vector plus C D vector, तो क्या वो 2 times of C Y vector होगा बताओ? अरे हाँ या ना, ये ओके हो?
Yes.
अच्छा अब आओ जरा, Y A plus Y C कितना होगा?
Y X.
Y A plus Y C is equal to 2 Y X vector होगा कि नहीं? तो इसका मतलब A Y vector plus C Y vector is equal to 2 times of X Y vector होगा। बस ऐड कर दो, तो A B vector plus A D vector plus C B vector plus C D vector, दिख रहा है कि नहीं, is equal to 2 times of 2 times of X Y vector, that is 4 times of X Y vector. यही प्रूव करना था। क्या है एनालिसिस आप सभी को दिखा? सिर्फ रेशियो वाला एनालिसिस उठाया है, उसके अलावा मैंने कहीं कुछ भी नहीं किया है। हाँ या ना बोलो?
Yes sir.
Yes sir.
Done है भाई? मतलब क्वेश्चन की लैंग्वेज के हिसाब से चल रहे होगे तो एकदम आसान सा क्वेश्चन है कि नहीं ये बताओ। अगर मैं चलूं ए बी सी तो हमें क्या दिया हुआ है? सी बी वेक्टर दिया हुआ है कितना? 3i plus j minus 2k। हमें सी ए वेक्टर दिया हुआ है कितना? Minus i plus 3j plus 4k दिया है कि नहीं बताओ? और हमें ए बी वेक्टर दिया हुआ है कितना? 4i minus 2j minus 6k। और हमें सी से खींचा गया मीडियन निकालना है, हमें इस वेक्टर की लेंथ बतानी है। तो अगर हम ये वेक्टर निकाल लें तो लेंथ आ जाएगी कि नहीं बताओ? तो सी डी वेक्टर क्या होगा? C A vector plus C B vector by 2। क्या ये बात आप लोग समझ पाते हो बताओ? दोनों वेक्टर दिए, दोनों को ऐड कर दो, तो 2i plus 4j और प्लस 2k और इसी में बाई 2 कर दो, तो जो सी डी वेक्टर है वो कितना आ जाएगा? I plus 2j plus k। और अगर हमें सी डी की लेंथ निकालनी हो तो इसी वेक्टर का लेंथ निकाल दो। क्या ये √6 आ रहा है बताओ? अरे हाँ या ना बोलिए।
Yes sir.
मतलब अगर वेक्टर ए जो है वो xi plus yj plus zk है तो उसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो क्या होता है? Root under x square plus y square plus z square. ये यूज कर लीजिएगा। नहीं समझ रहा मेरी बात? अरे हाँ या ना बोलो भाई। मतलब ये एनालिसिस पूरा है।
Yes.
अगर कोई वेक्टर आपको पता है तो उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड आप निकाल सकते हैं। अगर उसी का आपको Direction vector चाहिए, ए कैप मतलब Unit vector या Direction vector, तो आपने पढ़ा है ना कि उसी वेक्टर में डिवाइड कर दो, तो x I plus y j plus z k में इसी का मैग्नीट्यूड डिवाइड कर दो, मतलब x square plus y square plus z square। ये इंफॉर्मेशन भी आप यूज कर सकते हैं जहां आपको जरूरत पड़ेगी। तो CD vector निकला है कि नहीं बताओ भाई? अरे हाँ या ना? क्या इस बात से किसी को कोई प्रॉब्लम आई कि आप ये वेक्टर में कहाँ कोई दिक्कत आई, बताओ। अच्छा, मेरा इस क्वेश्चन में एक सवाल और है कि अगर मैं आपसे पूछूं एंगल बाइसेक्टर की लेंथ तो क्या बताओगे? सेम क्वेश्चन है, find angle length of angle bisector drawn, length of angle bisector drawn from A, बताओ। सेम क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन घुमाया गया है। अब आपको सेम रेशियो वाला एनालिसिस यूज करके सेम क्वेश्चन है, इसमें आपको लेंथ ऑफ एंगल बाइसेक्टर निकालना है। देखिए क्या दिमाग लगाओ, देखिए करना कुछ नहीं था, अगर आप यही डायग्राम दोबारा ले जाते तो आपको समझ में आता। बताऊं कैसे भाई? एंगल बाइसेक्टर निकालने के लिए आपके पास जो दिमाग में रिजल्ट है, अगर मैं एंगल बाइसेक्टर के लिए आपको एनालिसिस करके दिखाऊं ऑफ ए की अगर मैं बात करूं, तो सपोज मैंने जो ट्रायंगल बनाया वो कुछ ऐसा है, सही है ना? सी ए बी ए था, ए सी वेक्टर आपको -i plus 3j -i plus 3j plus 4k दिया था, देखो 3i plus j minus 2k, 3i plus j minus 2k, और A B vector 4i minus 2j minus 6k, 4i minus 2j minus 6k दिया था, और हमें ए से खींचा गया एंगल बाइसेक्टर निकालना था। अच्छा, ए का जो एंगल बाइसेक्टर है वो सामने वाली साइड को किस रेशियो में डिवाइड करेगा बताओ? तो ये जो BD upon DC होगा, ये क्या AB upon AC के बराबर होगा? बोलो हाँ या ना। अच्छा, अगर मैं AB vector की लेंथ आपसे पूछूं तो आपका आंसर क्या होगा? 16 प्लस 4 प्लस 36। बोलो भाई कि ये कितना हो गया टोटल? √56 क्या? और अगर मैं AC vector की लेंथ पूछूं तो कितनी होगी बताओ? 1 प्लस 9 प्लस 16, बोलो √26 क्या? हाँ या ना? तो इसका मतलब ये इसको किस रेशियो में डिवाइड करेगा? √56 is to √26। अरे हाँ या ना? यहाँ तक समझ में आता है?
यस।
किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो बताओ, बोलो भाई। अच्छा, ये दोनों वेक्टर आपको पता है कि नहीं? अब ऐसा कुछ खेल है, बताऊं कैसा? ये मान लेते हैं पॉइंट ए है, तो ए से डाला गया ए बी वेक्टर कितना है बताओ?
4i minus 2j minus 6k। दिख रहा है कि नहीं आपको? ए से खींचा गया AC vector कितना है बताओ, इसी का माइनस हो जाएगा? नहीं भाई, अरे बोलो यार। और यहां से जो आप वेक्टर खींच रहे हैं जिसकी आपको बात करनी है, जो एंगल बाइसेक्टर है बेसिकली, वो इसको किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है बताओ? अरे बोलो, यही तो है रेशियो। तो क्या हम AD vector निकाल सकते हैं बताइए? नहीं निकाल पाओगे बताओ, बोलो यार। ये बात कितने लोगों को समझ में आ रही है, मुद्दे की बात ये समझाओ, क्या सबको समझ में आ रही?
सर आ रही है समझ में।
तो बस अगर आपने एक बार AD vector निकाल लिया है तो क्या आप AD vector का मैग्नीट्यूड निकाल के लेंथ ऑफ एंगल बाइसेक्टर बता सकते हो कि नहीं बोलो?
Yes sir.
इसमें कोई कंफ्यूजन रह गया हो तो वो बताओ, बोलिए, समझ गए कि नहीं सब लोग बताओ? इसका मतलब हम एंगल बाइसेक्टर के बारे में जो हमने एनालिसिस पढ़ी उसमें हमने क्या पढ़ा कि अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, और हमने इसका एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ किया AD, ध्यान दीजिएगा। तो पहली चीज तो AD इसको किस रेशियो में डिवाइड करेगा बताओ? Mod of AB vector is to mod of AC vector. ये बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो ये जो एंगल बाइसेक्टर AD होगा वो क्या होगा? Mod of AB vector into AC vector plus mod of AC vector into AB vector, बोलिए, और whole divided by mod of AB vector plus mod of AC vector. बोलो भाई, ट्रायंगल ABC देख लीजिए, कोई एनालिसिस में गड़बड़ आ रही हो, कुछ लग रहा हो तो मुझे बताओ। अब इस तरह की जो भी सिचुएशन आएंगी आप उनको डील कर लेंगे कि नहीं बताओ?
Yes.
सीधा रेशियो निकाल लेंगे, एक बार रेशियो आ गया, वेक्टर आपको पता ही पोजीशन वेक्टर, तो सट से आप AD vector निकाल के बता दीजिए, और AD vector एक बार आपने निकाल लिया तो उसका मैग्नीट्यूड निकाल के लेंथ तो निकाल ही लोगे, उसमें आपको कोई डाउट होना नहीं चाहिए। देख लीजिए, कोई डाउट आ रहा हो तो बता दीजिए। अब इस टाइप के क्वेश्चन करते कैसे हैं बस वो देख लीजिए, बाकी तो एनालिसिस इतना आसान नहीं है। सबसे पहले आप एक ट्रायंगल लेते हैं, ले लिया, बोलो। अच्छा, इस ट्रायंगल में किसी एक को आप जीरो वेक्टर कह दो। सपोज हमने कहा ये जीरो वेक्टर है, ये ए वेक्टर है और ये सी वेक्टर, मान लिया कि नहीं बोलो? तो इसका मतलब ये वेक्टर ए हो जाएगा, ये वेक्टर सी हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं?
बोलो भाई, क्योंकि हमने इसको इसका पोजीशन वेक्टर जीरो ले लिया, तो हमारा पूरा एनालिसिस दो वेक्टर में रहेगा। हमारा पूरा एनालिसिस किस में रहेगा? दो वेक्टर। अब आप क्या कह रहा है, साइड बीसी है, बीसी साइड, उस पर एक पॉइंट लेना है डी, जो कि उसको किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है बताओ, बोलो भाई, क्या है रेशियो? 2:1 है? अरे हाँ है ना। तो अगर मैं डी का पोजीशन वेक्टर आपसे पूछूं तो आप मुझे क्या बताएंगे बताओ, बोलो, क्या वो 2c/3 हो जाएगा? सोच समझ के जवाब देना, बोलो।
Yes.
2c 1 0/3, हाँ या ना? हमने एनालिसिस दो ही पोजीशन वेक्टर पे करना है, एक को जीरो ले लेना है। मेरी बात क्लियर हो रही है? अच्छा आगे बढ़ो। ए सी में आपको एक पॉइंट लेना है ई, जहां पे AE by EC, यानी कि AE by EC 3:1 होना चाहिए। यहाँ पर हमें एक पॉइंट ले लेना है ई, और ये रेशियो है 3:1, सही है? बोलो तो जरा ई का पोजीशन वेक्टर बताओ कितना होगा।
3c plus a by.
हाँ, ई का अगर मैं पोजीशन वेक्टर आपसे पूछूं तो वो हो जाएगा 3c plus a by 4। Very good. अब हम अपने एनालिसिस पे आते हैं। हमसे कहा गया है कि AD, ए से डी को ज्वाइन कर दिया गया और BE, B से ई को ज्वाइन कर दिया गया। ये दोनों एक दूसरे को P पे इंटरसेक्ट करते हैं और हमें BP by PE बताना है। हमें क्या बताना है? BP by PE कितना होगा ये बताना है। मान लेते हैं कि ये जो डिवाइड कर रहा है वो लैम्डा is to 1 minus lambda में कर रहा है, ध्यान रखना यही एनालिसिस होगा हर बार। और ये रेशियो डिवाइड कर रहा है mu is to 1 minus mu में। तो बताओ what is BP is to PE? Lambda by 1 minus lambda होगा। अगर हम लैम्डा की वैल्यू निकाल लें तो रेशियो आ जाएगा, हाँ या ना? अब क्या हमें इसका और इसका पोजीशन वेक्टर पता है? पता है ना? पता है ना दोनों पोजीशन वेक्टर? बोलो,
यस सर, दोनों से निकाल के इक्वेट कर देंगे उन दोनों को।
इक्वेट कर देंगे। तो हम पी वेक्टर बताओ, पहले से पी वेक्टर निकालोगे तो कितना आएगा म्यू वाले से? Mu into a vector, mu into a vector plus 1 minus mu into 2c by 3 vector.
Lambda e by lambda.
अगर इससे निकालोगे तो lambda into 3c plus a vector by 4, हाँ या ना, और plus 1 minus lambda into 0। देख लीजिए, कोई कंफ्यूजन बनना हो तो बताइए, बोलिए भाई, कोई कंफ्यूजन बन रहा है? अब ये दोनों वेक्टर तो सेम, भाई पी तो पोजीशन वेक्टर है ना, वो तो सेम ही रहेगा ना, क्या कहते हो तुम लोग? अरे हाँ या ना? पी एक पोजीशन Vector है जो कि <coughs> सेम रहेगा, तो इसका मतलब mu times of a vector plus 1 minus mu, मतलब 2 by 3 times of mu into c vector is equal to 3 lambda by 4 into c vector plus lambda by 4 into a vector.
Yes sir.
अच्छा, आपको लगता है दोनों को इक्वल करते हैं, ऐसा नहीं है। हम यहाँ पे mu minus lambda by 4 into a vector और सी वेक्टर में 3 lambda by sorry माइनस का और प्लस का 2 1 माइनस म्यू बाई 3 वेक्टर करके जीरो कर देते हैं, क्योंकि ए और सी वेक्टर कैसे हैं, नॉन कोप्लेनर है, मतलब सॉरी नॉन कोलिनियर वेक्टर या not parallel vector नहीं है भाई। ऑब्वियसली ए और सी Parallel Vectors नहीं है ना, क्योंकि तभी तो एक पॉइंट से उनको पोजीशन दी है, तो ये पैरेलल नहीं है, यानी ए को सी के टर्म में नहीं लिख सकते हैं। ऐसा आप तभी कर सकते हैं जब ये कोफिशिएंट क्या होगा, जीरो। आप इन जनरल कंपेयर करते हैं, जबकि थ्योरी कंपेयर करने वाली है नहीं। थ्योरी ये कहती है कि ए और C are non parallel vectors, और इस रिलेशन को होने के लिए इसका कोफिशिएंट क्या होगा, जीरो। बस इसी कोफिशिएंट को जीरो कर दो। नहीं समझे बताओ।
Yes sir.
तो इसका मतलब mu minus lambda by 4 0, अरे हाँ या ना, and 2 1 minus mu by 3 minus 3 lambda by 4 0। इन्हीं दोनों को सॉल्व करके लैम्डा और म्यू बताओ, what is lambda and what is mu, जल्दी से। हर बार आप यही सेम एनालिसिस करेंगे, मेरी बात समझे? जितने भी हर एनालिसिस सिर्फ दो पोजीशन वेक्टर पे होगा, एक को आप ओरिजिन ले लेंगे, अगर सपोज तीसरा पोजीशन वेक्टर आएगा तो उसकी वैल्यू को आप उसी के टर्म में सब्स्टिट्यूट करेंगे। अभी मैं वो भी आपको बात समझाऊंगा। इसके बाद जो जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रहा होगा उसको lambda 1 minus lambda mu 1 minus mu मान लेंगे। पी का पोजीशन वेक्टर दोनों हिसाब पे आप निकालेंगे, सीधा Section Formula लगाकर, और उसको इक्वल इक्वेट कर देंगे, है ना। क्योंकि यहाँ के बाद आप ये लिखने की जरूरत आपको है नहीं, बट एक्चुअल में होगा ये मैं बता रहा हूँ। आप यहीं से कंपेयर करके क्वेश्चन बना देंगे चलेगा, बट कंपेयर करने से क्वेश्चन नहीं बनती है, ये ध्यान रखिएगा। इस एनालिसिस को लगाने से ये क्वेश्चन बनती है, दिखता कंपेयर ही है बट वो कंपेयर होता नहीं है। मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं? बताओ what is lambda and what is mu, solve करके बोलो। रेशियो क्या हो गया फिर बताओ।
8:3.
हमें रेशियो निकालना था किसका, BP is to P, और वो क्या था, lambda is to 1 minus lambda. 8/11 1 minus 8/11, answer is 8/3। समझ गए कि नहीं बताओ। अब आपसे कोई भी रेशियो पूछ लेता, अब यही पूछ लेता आपसे AP is to PD, तो आप 1 माइनस म्यू बाई म्यू निकाल लेते, कर लेते कि नहीं। आपसे पूछ लेता AD is to AP, तो आप 1 माइनस म्यू बाई 1 कर देते। अब आपसे कोई भी रेशियो पूछेगा आप निकाल लोगे कि नहीं, ये बताओ मुद्दे की बात बताओ भाई, समझ गए। अच्छा यहीं पे अच्छा एक एनालिसिस और देख लीजिए। अगर यही काम आप एक पैरेललोग्राम के अंदर कर रहे होते, सेम रेशियो एनालिसिस चल रहा होता, तो पैरेललोग्राम में चार वर्टेक्स आ गए ना। अब ये ए होता, ये बी होता, ये सी होता, ये डी होता, तो इसको आप पोजीशन वेक्टर ओरिजिन मान लेते, ये आप कहते बी, ये आप कहते सी, ये आप कहते डी। अब मैंने आपको बताया कि आप एनालिसिस तो सिर्फ दो वेक्टर में करेंगे, तो उसके लिए हम टेक्निक क्या लगाते हैं कि भाई ये दोनों इक्वल वेक्टर है कि नहीं बताओ।
अरे हाँ या ना? तो इसका मतलब b minus 0 vector is equal to c minus d vector होगा कि नहीं? तो हम c vector को b plus D vector से रिप्लेस कर देते कि नहीं बताओ? तो इसी एनालिसिस को जब आप अपने कैलकुलेशन में यूज करते पैरेललोग्राम में, तो आप ऐसे यूज करते हैं A B C D।
Yes sir.
A का पोजीशन वेक्टर 0, B का पोजीशन वेक्टर B, इसका पोजीशन वेक्टर C। तो C का पोजीशन वेक्टर C नहीं, क्या लेते हैं? अब दो वेक्टर में एनालिसिस अभी भी आ गया कि नहीं? अब जो रेशियो जहां पे जैसा रेशियो चाहिए वो रेशियो रेशियो बना के उन्हीं दो वेक्टर के टर्म में कोफिशिएंट इक्वल करके वही रेशियो निकाल लेंगे आप। मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं बताओ? नहीं समझे क्वेश्चन क्या हुआ बताओ? सबसे पहले ओ ए ए बी और ओ ए और ओ बी, इनका पोजीशन वेक्टर ए और बी मान लिया।
हो गया सर।
ई इसका मिड पॉइंट था तो ये b/2 हो गया। डी इसको 2:1 में डिवाइड कर रहा था तो वो 2 plus a plus 2b/3 हो गया। अब इसको ज्वाइन किया lambda is to 1 minus lambda ratio, इसको ज्वाइन किया mu is to 1 minus mu ratio. P का पोजीशन वेक्टर इस पे निकाला तो वो आ गया 1 माइनस म्यू इंटू ए और म्यू इंटू b/2। फिर इस पर निकाला तो lambda into 2b plus a by 3 और 1 माइनस लैम्डा इंटू 0। ये बात समझ रहे हो कि नहीं? दोनों पी इक्वल कर दिए है ना। यहाँ से ए और बी के हिसाब से अगर इक्वेशन बनाएंगे तो लैम्डा और म्यू में दो इक्वेशन आएंगे, सॉल्व करके लैम्डा निकाला, क्योंकि ratio lambda upon 1 minus lambda था, लैम्डा की वैल्यू सीधा आंसर। देख मतलब लीनियर कॉम्बिनेशन का मतलब एकदम सिंपल है, कई सारे वेक्टर्स आपको दिए हुए हैं तो किसी वेक्टर are को अगर आपको बाकी सारे वेक्टर के टर्म में लिखना है तो आप लिख सकते हो r vector is k1 times of a, k2 times of b, kn times of an vector, जहाँ पे k1 k2 सब स्केलर वेक्टर है। तो ये हो गया एक linear combination of any vector r। तो अगर किसी वेक्टर r को आप लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना चाहते हो गिवन वेक्टर्स के, तो आप r vector को लिख सकते हो k1a plus k2b plus k3c and so on. तो वो लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ वेक्टर बन गया। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे कहूँ कि वेक्टर a जो है वो है 2i plus j minus k, vector b जो है वो है 3i plus j minus k plus k, vector c जो है वो है i minus 2j plus k। हमने एक वेक्टर r लिखा that is linear combination of a b and c, और वो है 2a plus 3b minus c। तो यहाँ पर जो वेक्टर r है वो क्या है? Linear combination of vector a b and c। तो आप इसको आराम से लिख सकते हो। तो 2 टाइम्स ऑफ a vector तो 2i plus j minus k plus 3 times of b vector तो 3i plus j plus k and minus 1 times of c vector.
तो हो गया i minus 2j plus k vector. इसी को सॉल्व कर दीजिए तो वेक्टर are जो है वो ए बी सी का लीनियर कॉम्बिनेशन आ जाएगा, मतलब लीनियरली ऐड होकर। अब इसमें दो चीजें होती हैं जो इंपॉर्टेंट है। पहली चीज हो गई लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर। तो अगर आपने कहा कि इन सारे कॉम्बिनेशन वेक्टर की वैल्यू जीरो वेक्टर है, तो ये जो k1 k2 k3 हैं ये सब एक साथ जीरो नहीं होने चाहिए, तब ये वेक्टर लीनियरली डिपेंडेंट होता है। मतलब ये सारे system of vector linearly dependent कब होंगे, जब अगर हमें इनके लीनियर कॉम्बिनेशन को जीरो वेक्टर के बराबर करें और ये सारे वेक्टर, ये जो सारे कांस्टेंट हैं ये एक साथ जीरो ना हो। यही system of vector linearly independent कब होगा, जब अगर इसी कॉम्बिनेशन को आप लिखें और इसमें सारे कांस्टेंट क्या हो जाए, एक साथ जीरो हो जाए, तो वो लीनियरली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट होता है। मतलब अगर मैं आपसे कहूं a1 a2 a3 dot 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 an vectors हैं आर, सही है ना, लीनियरली डिपेंडेंट। तो ऑब्वियसली लीनियरली डिपेंडेंट का मतलब इनके बीच का जो लीनियर रिलेशन है वो एग्जिस्ट करेगा। तो इसका मतलब lambda 1 a1 vector, lambda 2 a2 vector से लेके लैम्डा n an vector अगर जीरो है, then all lambda 1 lambda 2 जो कांस्टेंट है, lambda 1 lambda 2 lambda n are not equal to zero। मतलब ये सारे एक साथ जीरो नहीं हो सकते। मतलब इन सारे वेक्टर को अगर हम लीनियरली डिपेंडेंट बोलें तो इनका एक लीनियर कॉम्बिनेशन एग्जिस्ट होना चाहिए जो जीरो वेक्टर के इक्वल हो, यानी कि लीनियर कॉम्बिनेशन तभी बन पाएगा, हाँ या ना? लीनियर कॉम्बिनेशन तभी बन पाएगा जब ये सारे कांस्टेंट एक साथ जीरो नहीं होंगे। अच्छा, अगर यही लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे, यही वेक्टर अगर लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे तो जो ये लीनियर कॉम्बिनेशन बन रहा है ये बनेगा ही नहीं। अब अगर ये लीनियर कॉम्बिनेशन जो जीरो वेक्टर के बराबर आप लिख रहे हो, ये जीरो वेक्टर के बराबर कभी हो ही नहीं पाएगा। अगर होगा तो ऑब्वियसली जितने भी कांस्टेंट होंगे लैम्डा 1 लैम्डा 2 लैम्डा 3, ये सारे कांस्टेंट किसके बराबर होंगे, जीरो।
जीरो।
तभी ये लीनियरली इंडिपेंडेंट हो पाएगा, अदरवाइज आप इसको कभी लीनियरली इंडिपेंडेंट बोल ही नहीं पाएंगे। मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं, बताओ भाई, बोलो, क्लियर हुआ? तो कब लीनियरली डिपेंडेंट होंगे, कब लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे, बात समझ में आ रही? अच्छा, अगर सारे वेक्टर्स लीनियरली डिपेंडेंट हैं और ये रिजल्टेंट जीरो वेक्टर के बराबर आ रहा है, तो हम कह सकते हैं कि वेक्टर्स are coplanar, सही है ना? Vectors are coplanar.
है ना। और इस केस में वेक्टर्स क्या होंगे? Non coplanar. मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं बताओ? वेक्टर्स are non coplanar, मतलब अगर मैं थ्योरी वाइज कहूं कि vector A B C are coplanar, ठीक है, then lambda 1 times of A, lambda 2 times of B, lambda 3 times of C 0, coplanar and this is 0, then lambda 1, lambda 2, lambda 3 all are not equal to 0। पहला एनालिसिस। दूसरा, अगर मैं कहूं A B C are non coplanar vector, ठीक है, और फिर lambda 1 A plus lambda 2 B plus lambda 3 C zero vector हो, then lambda 1 equal to lambda 2 equal to lambda 3, ये हमेशा जीरो। ये ध्यान रखिएगा, दोनों एनालिसिस, इन दोनों एनालिसिस का यूज सबसे ज्यादा होता है जहां। और ये कैसे निकाला गया? लीनियरली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट से। बात समझ पाए सब लोग कि नहीं बताओ? अरे बोलो भाई, क्या ये एनालिसिस सबको समझ में आ रहा है, क्या है क्या नहीं?
Yes sir.
अच्छा, अब तो जब भी इस तरह की सिचुएशन होगी आप सेम यही एनालिसिस उठा के लगा दीजिएगा आपको।
Yes sir.
अच्छा, ये एग्जांपल वाइज आपको बताने की जरूरत नहीं है। I cap, J cap and K cap are non coplanar vector. सोचो, अरे हाँ या ना, बोलो भाई, are non coplanar vectors होते हैं कि नहीं? मतलब लीनियरली कैसे होते हैं बताओ? लीनियरली कैसा होता है? डिपेंडेंट बोलो, या लीनियरली इंडिपेंडेंट होता है बताओ? अरे बताओगे कुछ? ये नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स होते हैं कि नहीं बताओ?
क्या सर?
ये नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स होते हैं कि नहीं? क्योंकि अगर आप ऐसे लिखो lambda I mu j plus z k और ये जीरो कह दो, तो ये जीरो तभी होगा जब लैम्डा म्यू और जेड जीरो होंगे, अदरवाइज ये कभी जीरो होगा? सोचो, अदरवाइज ये कॉम्बिनेशन कभी जीरो होगा बताओ? हाँ या ना? नहीं होगा ना। मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं बताओ भाई? चलिए, तो आज की क्लास में यही वाइंड अप कर।